आधने सुक्धिव केते हैं राजन उस समय भगवान का एक नाम पढ़ा दामो दर जब रेशम की रशी से पेट से लेकर की उफल से बांदा भगवान का एक दामो दर नाम पढ़ गया भगवान एक मुर नाम की दैति को मारा तो एक नाम मुरारी पड़ गया आज भगवान उखल से क्यों बंधे क्योंकि माई अशुदा की आंगन में दो ब्रक्ष थे एक यमलार्जुन का ब्रक्ष और एक अशुक ब्रक्ष ये ब्रक्ष कौन है ये नारज जी के ये पुत्र है कुबेर जी के कुबेर जी के पुत्र है ये दोनों पुत्र एक बार नारज जी उनके घर में आए तो ये खड़ देखतर की खड़े नहीं हुए स्वागा संबान नहीं किया नारज जी ने का कोई संस्कार बंस्कार नाम की चीज है कि नहीं कुबेर की पुत्र हो धन्पति के तुमको इतना अभिमान है खड़े खड़े देख रहे हो प्रणाम नहीं किया जाता जाओ ब्रक्ष की बाती खड़े हो तो ब्रक्ष हो जाओ नारजी ने उन कुबेर की दोनों पुत्रों को ब्रक्ष होने का साब दे दिया अब उनको बेर पुत्रों ने कहा प्रभू हम से ख्षमा हमें माप कर दीजी हमसे गलती बनी है अबिमान में ब्रक्ति सब कुछ भूल जाता है ना वो छोटा देखता है ना बड़ा देखता है ना कोई बुजर को देखता है ना कोई संत देखता है ना कोई पकीर देखता है आज के युकी ये हालात है ब्रक्ति अबिमान में इतना जी रहा है कि उसे पताई नहीं कि क्या करना चाहिए अपने कर्ता भी भूलता जा रहा है आज का जी जब उन्हें कहा कि हमें ख्षमा कर दिये जीए तो नारजी जी ने कहा कि नहीं अब तुम साम तुम को मिल गया अब तुम रक्षतों बनोगे लेकिन इतना है तुम ने जब ख्षमाई आचना की है बनोगे नंद बाबा इस उदा की आंगन में तो आज जैसे ही उस मुसल को उखल को लेकर की आगे गए और दोना ब्रक्षों के बीच में से तो भगवान ने अपने कहुनी का टहने लगा दिया दोना ब्रक्ष दढ़ाम से नेचे गर गए अब जैसे आवाज आई तो भहिया दोड़ी दोड़ी आई अरे राम ये क्या हुआ ये किसकी अलाय बलाय हो गई बल्दाओ भागे आए और नंद बाबा भागे आए नंद बाबा ने थोड़ी से डांट लगाई है सुधा मैया को कि तू लाला को जम मर्जी बांद दे जैसो मर्जी बोल दे तो ये पतो ना अभी अगर ब्रक्ष लाला की उपर गिर जाते तो क्या होता दावजे ने कहा मैया तिरो कहा बेंगारे हो लाला ने कि कुछ और सजा दे देती कुछ और बोल देती और ब्रक्षों के नीचे से जड़ से दो पुत्र निकला एक को बेर के और भगवान से प्रात्रा करने लगे है कि प्रभू ब्रक्ष योनिस्यमरा आपने छुटकरा दिलाया है हम आपके श्रणार बिंदों में बंदन करते हैं ये कुवेर के दौना ब्रक्ष दौना पुत्र जो है भगवान की प्रात्रा करने लगे कि वानी गुणान कतले स्रवनों कथायां अस्तो चकरमसू मनस्ते उपाद्यां इस म्रत्या से रस्त्वा मिवास जगत्वना में द्रश्टिम सदा दर्शनेतों भवेत्दनों ममां वानी गुणानों कतले स्रवनों कथायां है प्रभो हमें ऐसा बर्द्यान दीजिए कि हमारे कान आपके कथां को श्रवन करें और हमारी वानी केबल केबल आपके नाम का ही जब करें और कोई कारें नहीं करें और हम दोनों के हाथ केबल परोग कार करें दान करें पुन्य करें एशिक रपा कीजिए प्रभो हमारा मन केबल आपके चलनों में ही लगा रहे और कोई हमें जिग्यासा नहीं को इच्छा नहीं है मन की तो सारी बात ही है मन ही तो नहीं लगता प्रभो मन बहुत चंचल है अच्छा मन को जितना समझाओगे उतना ही ये और बाबरा होता चला जाएगा मन बड़ा चंचल है कितना इसे समझाओगे जितना इसे समझाओगे उतना ही मचल जाएगा मन पर काबू पाना बहुत मुश्किल काम है ये मन रुपी जो घोड़ा है ना इसकी कोई लगाम नहीं है अगर लगाम है तो वह प्रभु कृपा प्रभु की नाम का चिंतन धीरे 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 भगवान की नाम का चिंतन जब इस्वरन करेंगे तो आपका ये छोटा हुआ मन बिगडा हुआ मन ये पागल मन कुबिर की पत्रों ने कहा प्रभू केबल केबल हमें आपके ही स्वरूप का आपके ही धाम का आपके ही रूप का आपके ही लिलाओं का केबल इस्वन रहे और जगत का चंतर इस्वन हम करें ही न ऐसी कृपा की थिये इस जगत में हमारा मन न बसे ये आँखे के बल आपका दरसंद करें हमारी कोई और चाहा नहीं है ऐशी कृपा आप प्रभू करें भगवान ने बर्दान दिया और कुवेर के उन पुक्षों का उध्धार कर दिया बोलो भक्त वत्सल भगवाने की करें रामकृष्ण शास्त्रीजी के यूट्यूब चैनल को और हमारे वीडियोज को सबसे पहले देखने के लिए बल आइकन को दबाना न भूलें